दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूँ dish tv की तरफ से आने वाले एक smart android box के बारे में, जो आपके घर का जो आपका नॉर्मल टीवी है उसको आपको एक स्मार्ट टीवी में कन्वर्ट कर देगा इस बॉक्स को लगा करके। इस बॉक्स के क्या-क्या खासियतें हैं, क्या-क्या इसके features हैं, क्या-क्या ये एप्लीकेशंस आपको प्रोवाइड कराता है कि आप अपने टीवी में भैया वो वाली एप्लीकेशन आप इंस्टॉल कर लो और मजे से आप देख सको, क्या-क्या इसके चार्जेस हैं, किस तरह से आपको अप्लाई करना है, कितने रुपए लगेंगे, क्या मंथली प्लान्स हैं, इसको लगवाने के लिए आपको क्या-क्या करना पड़ेगा। इन शॉर्ट इस वीडियो में, एक ही वीडियो में आपको पूरी क्वेरीज जो है इसकी मैं पूरी कोशिश करूंगा कि मैं आपको सॉर्ट आउट कर दूं। जिस तरह से airtel का एक्सट्रीम बॉक्स है उसी तरह से ये dish tv की तरफ से ये smart box रहने वाला है। अगर आपके मन में कोई भी सवाल रहते हैं, जो कि मैं वैसे तो मैं कोशिश करूंगा कि इस वीडियो में इसमें सारे जो पॉइंट्स हैं वो कवर कर दूं, फिर भी बाई चांस अगर कोई पॉइंट रह गया और आपके मन में कोई क्वेश्चन आया और आप मुझसे पूछना चाहते हैं कि भैया देखो यार वो चीज़ किस तरह से होगी, तो मैं पूरी कोशिश करूंगा आपको उसका जवाब देने के लिए। आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं और मैं उसका आंसर आपको बिल्कुल दूंगा। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Tech Gadgets.
सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल Tech Gadgets को और साथ ही प्रेस कीजिए नोटिफिकेशन बेल आइकन हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
तो दोस्तों dish tv smart box को लगाने के लिए सबसे पहले जो मेन सवाल मन में उठता है कि भैया देखो पैसा कितना लगेगा, तो इसको लगवाने के लिए हमें कितने पैसे खर्चने होंगे। तो बॉस इसमें देखो यार दो आ, बातें हैं। अगर आप एग्जिस्टिंग कस्टमर हैं, मतलब अगर आपके पास पहले से ही एक सेट टॉप बॉक्स है तो आप उन्नीस सौ निन्यानवे रुपये दे करके इस वाले बॉक्स को लगवा सकते हैं। और अगर आप पुराने कस्टमर नहीं हैं, आप नए नए कस्टमर हैं, आपके पास dish tv का बॉक्स नहीं है, तो इसको लगवाने के लिए आपको खर्चने होंगे पच्चीस सौ रुपये। ठीक है, अगर आप पुराने कस्टमर हैं तो उन्नीस सौ निन्यानवे, नए कस्टमर हैं तो पच्चीस सौ रुपये। इसमें आपको एक मंथ का फुल एच डी पैक आपको मिलेगा, सारे चैनल्स एच डी में, सब कुछ, आप रिकॉर्डिंग की फैसिलिटी भी आपको मिलेगी, अपना बॉस पेन ड्राइव लगाओ और रिकॉर्ड करो। ठीक है, तो ये सब आपको मिलेंगे। आपको अप्लाई करने के लिए क्या करना पड़ेगा भैया, कैसे आपको लगाना है, तो आपको कुछ नहीं करना है, सिंपल कस्टमर केयर पे कॉल करो, अपना एरिया बताओ कि भैया मेरे को ना यहाँ पे ये वाला बॉक्स लगवाना है। वो आपसे आपके लोकेलिटी के बारे में पूछेंगे, फ़ोन नंबर पूछेंगे और आपका बंदा आके आपको लगा जाएगा, आपका आधार कार्ड मांगेगा, आपको खड़े करके आपकी एक लाइव फोटो खींचेगा और बस सिंपल प्रोसेस आपका स्टार्ट होगा, हो जाएगा। फिर एक दो दिन में आपका बॉक्स आके लग जाएगा। तो इस बॉक्स को लगा करके आपका जो नॉर्मल टीवी है वो बन जाएगा भैया आपका स्मार्ट टीवी। ठीक है, तो आप इसमें एक जो रेगुलर चैनल्स होते हैं, जैसे एक नॉर्मल सेट टॉप बॉक्स के हैं, वो तो आप देख सकते हैं ही, इसके साथ आप वेब कंटेंट भी कंज्यूम कर सकते हैं, जैसे कि हॉटस्टार हुआ, नेटफ्लिक्स हुआ, ये सभी जो ऑनलाइन ओटीटी प्लेटफॉर्म्स हैं उनको आप लगा करके इस्तेमाल कर सकते हैं, उनका मज़ा आप उठा सकते हैं। लेकिन क्या है कि इनका आपको करवाना पड़ेगा अलग से रिचार्ज। अगर आप चाहें कि भैया एक ही रिचार्ज में सारा हो जाए तो वो पॉसिबल नहीं है, आपको बॉक्स का अलग recharge कराना पड़ेगा। जैसे मंथली प्लान जो भी होते हैं यार, दो सौ का, ढाई सौ का, तीन सौ का, वो तो अपने अकॉर्डिंग आपको जो भी प्लान recharge करना है उसके अकॉर्डिंग आप प्लान करेंगे। और इनके अलावा अगर आपके पास इनका पहले से सब्सक्रिप्शन है तो आप वही सिंपल अपनी आईडी डालिए और इनको इस्तेमाल करिए। साथ ही में इसमें आपको मिलेगा एप्लीकेशन स्टोर, जिससे आप अलग-अलग ऐप्स अपने बॉक्स में इंस्टॉल कर सकते हैं। इंस्टॉल करने के लेकिन क्या है बॉस, आपको ना बोलता है ये आठ जी बी की इंटरनल मेमोरी और एक जी बी की रैम, और आठ जी बी में से आपको लगभग साढ़े चार जी बी मिलेगी। तो आप साढ़े चार जी बी में जो भी इंस्टॉल कर सकते हैं वो आप इंस्टॉल करिए, ठीक है। तो ये सब आप इसमें इंस्टॉल कर सकते हैं। इसके रिमोट में आपको वॉइस सर्च, गूगल असिस्टेंट का फीचर मिलेगा, आप बोल करके कुछ भी सर्च कर सकते हैं। अच्छा बॉस, एक जो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट बात है जो कि सभी के लिए जाननी ज़रूरी है कि अगर आपका सब्सक्रिप्शन समाप्त हो गया है इस बॉक्स का, मतलब आपने जो मंथली पैक या जितने का भी पैक आपने recharge करवाया था वो ख़त्म हो गया, तो उसके बाद आप इस बॉक्स के किसी भी फीचर को उपयोग नहीं कर पाएंगे। इनफैक्ट आप यूट्यूब भी यूज़ नहीं कर पाएंगे, स्क्रीन कास्ट भी नहीं कर पाएंगे। आपका बॉक्स एक तरह से डेड समझो, आप उसको कुछ नहीं कर सकते। आपको मिनिमम प्लान जो है एक सौ तिरपन चौवन जो भी है उसको, उससे आपको recharge कराना पड़ेगा आपको वो बॉक्स को रनिंग कंडीशन में लाने के लिए। उसके बाद आप एंड्रॉयड के जो features है वो सभी इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। तो एक ख़ास बात आपको ध्यान रखनी पड़ेगी कि आपको हर महीने इसको recharge कराना ही कराना पड़ेगा। हर महीने मतलब अगर आप इकट्ठा आपका प्लान जो है वो दो सौ रुपये का आपने चार सौ से recharge कराया था तो आपको दो महीने चलेगा, ठीक है। वो अपने अकॉर्डिंग आप देख सकते हैं, लेकिन आपको recharge कराना ही पड़ेगा। अगर आपका recharge खत्म हो गया तो आप इस बॉक्स के किसी भी फीचर का इस्तेमाल नहीं कर सकते, इस बात का विशेष ध्यान रखिए। ये दिक्कत इसी बॉक्स के साथ नहीं, ये airtel एक्सट्रीम बॉक्स के साथ भी यही परेशानी है, जिसकी मैं काफ़ी सारी वीडियोस बना चुका हूँ, क्वेश्चन आंसर्स वीडियो भी बना चुका हूँ। उसकी आप अगर इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो वो भी आप देख सकते हैं मेरी वीडियोस। ये जो बॉक्स है dish Smrt hub, ये आपके हर तरह के टीवी से कंपेटेबल है। आपका चाहे फोर के हो, एच डी हो, एल ई डी हो, एल सी डी हो या फिर प्लाज्मा टेक्नोलॉजी वाला हो, ये हर उस टीवी को सपोर्ट करता है जिसमें एच डी एम आई या फिर सी वी बी एस इनपुट का पोर्ट हो। जैसा कि इस बॉक्स में इथरनेट पोर्ट भी दे रखा है, तो अगर आप नहीं चाहते कि आप वाईफाई के थ्रू इसमें यूज़ करें तो आप डायरेक्ट एथरनेट केबल इसमें बॉक्स में लगा करके इंटरनेट इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर स्पीड की बात करें तो बॉस आजकल ना पचास M B P S basic speed हो गई है हर जगह की, तो इसको तो चाहिए खाली चार एम बी पी एस और उससे ज़्यादा तो बड़े आराम से आप पचास एम बी पी एस का कोई भी प्लान लो और इस बॉक्स में इस्तेमाल करो, बड़े आराम से फर्राटेदार आपका इंटरनेट चलेगा। इस बॉक्स में एक बहुत बढ़िया बात है कि आप ना मल्टीपल प्रोफाइल बना सकते हैं कि जैसे ना मैं हूँ और एक मेरा कोई रूम पार्टनर है, हमका हमारा ना दोनों का अलग-अलग प्रोफाइल आप बना सकते हैं कि जब मैं अपने हिसाब से, जैसे कई बार क्या होता है कि ना आपको अलग-अलग आपकी पसंद की ऐप्स होती हैं, तो आपको क्या करना है, सिंपल अपना वाला प्रोफाइल से आ, क्लिक करके अपने वाला प्रोफाइल ओपन करके आपको अपना प्रोफाइल यूज़ करना है और आपका जो दोस्त है, जो रूममेट है या जो भी है अदर पर्सन जो है वो अपने प्रोफाइल से चला सकता है। उससे क्या है कि आपका ना जो यूज़र इंटरफेस है, यूज़ करने का तरीका है, वो थोड़ा सा इम्प्रूव हो जाता है कि यार आ, मेरे जो पसंदीदा चैनल हैं वो फ्रंट पे आए। कई बार क्या होता है हम दोनों ही एक चीज़ अलग अलग चैनल्स देखते हैं तो कई बार क्या होता है कि फेवरेट्स में उसके चैनल आ गए और मेरे नहीं आए, तो आपका अलग अलग प्रोफाइल रहने से क्या होगा कि आपका एक कस्टमाइजेबल हो जाएगा कि आपका चीज़ आपकी, उसकी चीज़ उसकी। आप इसका जो रिमोट है उसकी एप्लीकेशन अपने मोबाइल में भी इंस्टॉल कर सकते हैं, फिर आप अपने मोबाइल से भी ऑपरेट कर सकते हैं बिल्कुल ही अच्छी तरह से। अपने मोबाइल की, अपने टैबलेट की, किसी भी एंड्रॉयड डिवाइस की आप जो स्क्रीन है स्क्रीन कास्ट कर सकते हैं, मीरा कास्ट कर सकते हैं। अपने फ़ोन में आप जो भी कुछ वीडियोस वगैरह, फ़ोटोज़ वगैरह देख रहे हैं उनको आप डायरेक्ट अपने टीवी पर देख सकते हैं इसके थ्रू। इसमें ब्लूटूथ डिवाइस आप कनेक्ट कर सकते हैं, जैसे आपका ब्लूटूथ स्पीकर हुआ, ब्लूटूथ एयरपॉड्स हुआ, ये सभी आप कनेक्ट कर सकते हैं। कि उससे ये फ़ायदा होता है कि यार ना ब्लूटूथ एयरपॉड से कि आप औरों को डिस्टर्ब नहीं करना चाहते हैं, आप कोई मूवी देख रहे हैं तो आप क्या हुआ भैया एयरडॉप्स इसमें कनेक्ट करें, पेयर करें और बस आप आराम से सुन रहे हैं, बड़ी स्क्रीन पे विजुअल चल रहे हैं और आपके कानों में आवाज़ आ रही है, तो उससे कोई दूसरा बंदा डिस्टर्ब भी नहीं होगा। ये बहुत बढ़िया फीचर है। इसमें आप अलग अलग ऐप इंस्टॉल कर सकते हैं, जैसे कि Amazon प्राइम हुआ, Zee five, Voot, Sony Liv, Alt Balaji, Hotstar और यूट्यूब तो बहुत से देखो फ्री है ही। यूट्यूब का आपको कोई चार्ज नहीं देना पड़ेगा, सिर्फ आपके घर पे वाईफाई होना चाहिए, या तो आप इसको वाईफाई से कनेक्ट कर सकते हैं या फिर अपने मोबाइल के हॉटस्पॉट से इसको कनेक्ट कर सकते हैं। लेकिन उसके लिए आपके मोबाइल में अनलिमिटेड टाइप का कोई प्लान होना चाहिए, अगर नहीं है तो बॉस एक डेढ़ जी बी तो आप फटाफट खत्म हो जाएगा। ठीक है, इसमें आपको एक गूगल प्ले स्टोर तो मिलता ही है जो इसका, लेकिन उसमें कुछ लिमिटेशन है। आप चाहें तो जैसे आपके मोबाइल पे जो भी आप एप्लीकेशन इंस्टॉल कर सकते हैं वो सभी आप इसमें इंस्टॉल करना चाहें तो वो पॉसिबल नहीं है, कुछ लिमिटेशंस हैं। लेकिन हाँ, आप काफ़ी सारी एप्लीकेशन इंस्टॉल कर सकते हैं, आप इसमें ब्राउजिंग कर सकते हैं बड़े आराम से। इसमें क्या है कि क्लाउड स्टोरेज का फीचर अभी अवेलेबल नहीं है, लेकिन बहुत जल्दी ही इसमें आपको क्लाउड का फीचर भी मिलने वाला है। ठीक है, तो उससे क्या है कि आप क्लाउड में अपनी कुछ भी आप स्टोरेज कर सकते हैं, कुछ भी इंस्टॉल कर सकते हैं। इसमें क्या है कि आपको दो यूएसबी के पोर्ट दिए हुए हैं, तो आप कोई भी कंटेंट अपने पेन ड्राइव में लगाइए, पेन ड्राइव में आप मूवी इंस्टॉल करिए, सॉन्ग्स, वीडियोस इंस्टॉल करिए, इंस्टॉल इन द सेंस उसमें कॉपी करिए, उसमें पेन ड्राइव में रखिए और प्लग एंड प्ले बड़े आराम से आप कर सकते हैं। आपको सिंपल पेन ड्राइव इसमें बॉक्स में लगानी है और आप उसको बड़े आराम से टीवी में देख सकते हैं। और जैसे कि android box है तो इसमें कई सारे एप्लीकेशन है, आप वीएलसी प्लेयर इंस्टॉल कर सकते हैं, एमएक्स प्लेयर इंस्टॉल कर सकते हैं। तो फॉर्मेट का भी कोई इशू नहीं है कि भैया देखो ना ये वाला फॉर्मेट है वो चल नहीं रहा। तो ये जो प्लेयर्स हैं ये काफ़ी बढ़िया जाने माने प्लेयर्स हैं जिसमें लगभग सभी तरह के format, audio, video codec support कर जाते हैं। तो आप हर तरह की वीडियोस किसी भी तरह के फॉर्मेट में रिकॉर्ड की हुई या फिर डाउनलोड की हुई वीडियोस आप अपने टीवी पर देख सकते हैं। इसको लगाने के लिए आपको बेसिकली कुछ नहीं करना, आपको HDMI cable box में मिलेगी, आपको एक रिमोट बॉक्स में मिलेगा और आपको ये बॉक्स इसका जो मेन बाहर का जो डब्बा है उसके अंदर मिलेगा। आपको सिंपल HDMI cable जो है आपकी इस बॉक्स में लगानी है और आपके टीवी में जो HDMI port है उसमें लगाना है। अगर आपका पुराना CRT टीवी है तो भी इसमें आप बड़े आराम से लगा सकते हैं। जो पहली तरह की केबल होती थी ना, पीली लाल वो वाला पोर्ट भी इसमें दिया हुआ है, उसके थ्रू भी आप इसमें लगा सकते हैं। एंटीने वाला पोर्ट भी इसमें दिया हुआ है, उसमें भी आप लगा सकते हैं। दो यूएसबी के पोर्ट तो इसमें आपको दिए हुए हैं ही। जहाँ तक मल्टीपल यूज़र प्रोफाइल की बात है तो आप इसमें एक साथ पांच यूज़र प्रोफाइल इसमें बना सकते हैं, मतलब पांच अलग-अलग लोग इसमें अपनी सहूलियत के हिसाब से देख सकते हैं। लेकिन इसमें इनबिल्ट मेमोरी जो आपको कुल मिलाकर बचती है साढ़े चार जी बी के आसपास, तो उसके अकॉर्डिंग आपको देखना पड़ेगा कि भैया आप कितने यूज़र इसमें बना सकते हैं और उन यूज़र्स की कितनी एप्लीकेशंस आप इसमें इंस्टॉल कर सकते हैं। अब क्या होता है कि कई बार क्या है, कोई वीडियोस चल रही हैं चैनल पे किसी पे भी, तो आप चाहते हैं कि जैसे वो इंग्लिश में चल रही हैं आपको हिंदी में या फिर अदर लैंग्वेजेस में अगर वो अवेलेबल हैं तो आपको लैंग्वेज चेंज करनी है, तो आपको कुछ नहीं करना, सिंपल आपके बटन में नीचे रिमोट, रिमोट के अंदर आपको ये बटन दिया हुआ है ग्रीन कलर का, आपको सिंपल इसको प्रेस करना है। सामने जो भी अदर लैंग्वेजेस के ऑप्शन हैं, जिस जिस लैंग्वेज में वो प्रोग्राम अवेलेबल होगा आप उस पर क्लिक करके उसको देख सकते हैं। अगर आपको कोई भी अपना फेवरेट प्रोग्राम है वो आपको रिकॉर्ड करना है तो आपको सिंपली अगर आपकी फ़ोन, आपके बॉक्स की जो मेमोरी है वो फुल है तो आप पेन ड्राइव लगा करके उसमें रिकॉर्ड कर सकते हैं। आपको कुछ नहीं करना, सिंपल आप जो आपके इसमें बट रिमोट में जो रिकॉर्ड की दी हुई है आपको सिंपल उसको प्रेस करना है और आपका वो जो प्रोग्राम जो भी सामने चल रहा है वो रिकॉर्ड होना स्टार्ट हो जाएगा। और कितनी देर तक कितने मेमोरी का आप रिकॉर्ड कर सकते हैं वो तो भैया आपको डिपेंड करता है कि आप इसमें इसमें जो पेन ड्राइव है, जो हार्ड ड्राइव है, हाँ जी आप इसमें हार्ड ड्राइव भी लगा सकते हैं। जो पेन ड्राइव या हार्ड ड्राइव आप इसमें लगा रहे हैं उसकी कैपेसिटी कितनी है उसके अकॉर्डिंग आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। जो आप मैक्सिमम जो इसमें यूएसबी कैपेसिटी जो हार्ड ड्राइव है वो लगा सकते हैं वो है पाँच सौ जी बी। पाँच सौ जी बी तक आप इसमें सपोर्ट करेगी, उससे ज़्यादा की अगर आप लगाएंगे तो सपोर्ट नहीं करेगी। आप इस बॉक्स के थ्रू अपनी पेन ड्राइव या फिर हार्ड ड्राइव को फॉर्मेट भी कर सकते हैं। आपने जैसे कि भैया मैंने बहुत सारे प्रोग्राम रिकॉर्ड कर लिए और मुझे उनको डिलीट करना है, तो आप उनको बेसिकली उनको डिलीट भी कर सकते हैं। उनको डिलीट करने के लिए आपको क्या करना होगा, आपको माई रिकॉर्डिंग, आपको सेटिंग्स में माई रिकॉर्डिंग सेक्शंस के अंदर जाना है। उसमें साइड मेन्यू बार में उसमें कई सारी आपके जो ऑप्शंस होंगे, जैसे कि my recording, schedule recording, reminders, ठीक है। तो आपको क्लिक करना है माई रिकॉर्डिंग्स पे उनको देखने के लिए और उसी के अकॉर्डिंग आप उसमें डिलीट कर सकते हैं। और इसी तरह से फॉर्मेट करने के लिए आपको सेटिंग्स के अंदर जाना है, recorder, hard disk format to select your drive, और उसके बाद आपको फॉर्मेट का जो ऑप्शन है उस पर क्लिक करना है और आपकी जो भी हार्ड ड्राइव या फिर पेन ड्राइव उसमें लगाई है वो फॉर्मेट हो जाएगी। अब बॉस आ गई बात वेब ब्राउजिंग की कि आप इसमें वेब ब्राउजिंग किस तरह से कर सकते हैं। तो बॉस देखो ना, इसमें क्रोम ब्राउज़र तो है नहीं, आपको इसमें अलग तरह के ब्राउज़र इंस्टॉल करने पड़ेंगे, जैसे कि पफिन टीवी ब्राउज़र हुआ, टीवी वेब ब्राउज़र हुआ, web browser for Android TV हुआ। तो आप ये कुछ ब्राउज़र्स हैं, इनको आप इंस्टॉल कर सकते हैं। क्रोम, फायरफॉक्स जैसे ब्राउज़र्स इसमें आप इंस्टॉल नहीं कर सकते। उसी तरह से सेटिंग्स में जाके आप कई सारे इसमें जो features हैं उनको यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि एप्लीकेशंस हैं उनको इंस्टॉल करना, उनको डिलीट करना, ठीक है, ऐप्स को अपडेट करना, ठीक है। अच्छा, एक लोगों के मन में एक काफ़ी सवाल होता है कि यार अगर ना हम इंटरनेट यूज़ नहीं कर रहे तो क्या ये बॉक्स चलेगा? हाँ जी बिल्कुल बॉक्स चलेगा। ये बेसिकली सेट टॉप बॉक्स की ही तरह आ, काम करेगा। अगर आपके घर पे वाईफाई या नहीं है तो आप इस बॉक्स को तब भी ले सकते हैं। आप ओकेजनली वाईफाई या फिर मोबाइल के हॉटस्पॉट से यूज़ कर सकते हैं। अगर आप वो भी नहीं करना चाहें तो नॉर्मल टीवी आप जैसे अपने नॉर्मल सेट टॉप बॉक्स में रिचार्ज कराते हैं उसी तरह से आप टीवी चैनल्स इसमें देख सकते हैं। तो दोस्तों यही सारी इन्फॉर्मेशन थी जो कि इस dish TV smart Android box के बारे में थी। मुझे उम्मीद है आपके मन में जो भी कुछ आ, सवाल उठ रहे होंगे इस बॉक्स के बारे में, मैंने इस वीडियो के माध्यम से आपके सवालों को पूरी तरह से क्वेरीज को उनको समाप्त कर दिया है। फिर भी अगर आपके मन में आ, कुछ सवाल रह जाता है या मुझसे कोई भी टॉपिक मिस हो जाता है, कोई भी इसका फीचर मिस हो जाता है, तो आप बड़े आराम से नीचे कमेंट बॉक्स में टाइप कर सकते हैं आपकी क्वेरी, आपका क्वेश्चन, आप जो भी मुझसे सवाल करना चाहें मैं पूरी कोशिश करूंगा, पूरी कोशिश क्या मैं बिल्कुल आपके क्वेश्चन जो है उनका आंसर दूंगा और आपकी इस क्वेरी का समाधान करूंगा। मुझे उम्मीद है ये वीडियो आपके काम आएगी और आपको पसंद आएगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।